Hello student, welcome to our YouTube channel. तो जैसा कि आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं VSA, यानी किस चैप्टर का है ये ये हमारे चैप्टर नंबर थर्ड है, जिसका नाम है पदार्थ संरचना एवं गुण, यानी मैटर और मैटर स्ट्रक्चर एंड properties. ठीक है, ये चैप्टर थर्ड है आप लोग आप लोग के बुक से, और जो बुक का नाम है वो है अभिनव भौतिक एवं रसायन विज्ञान। I hope so कि हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए शायद यही बुक चल रहा है। और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं, करीब थर्टी टू क्वेश्चंस हैं, जिनमें बहुत सारे क्वेश्चन को रिपीट भी किया गया है। ठीक है, तो मैं उन सारे क्वेश्चन को VSA के जरिए, यानी अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, उसके जरिए आप लोग को आंसर यहाँ पे प्रोवाइड करा रही हूँ। आप क्वेश्चन अपने बुक से देख सकते हैं, मैं क्वेश्चन बोलते भी जाऊँगी और साथ साथ में आंसर जो स्क्रीन पर दिख रहा है वो भी आपको मिलते जाएगा। ठीक है, और इसके साथ ही हम ये इस चैप्टर के एमसीक्यू भी हैं जो टोटल थर्टीन है, मैं वो भी आप लोगों को इसमें करवा दे रही हूँ। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अति लघु स्तरीय प्रश्न, यानी कि very short type question answers के जरिए। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, दाब की एसआई यूनिट यानी एसआई इकाई क्या है? I repeat, दाब की एसआई इकाई क्या है? तो दाब की यानी कि एसआई यूनिट ऑफ प्रेशर कितना क्या है? पास्कल जिसको कहा जाता है। ठीक है, तो पास्कल क्या है, पास्कल किसको कहते हैं? और देखिए पास्कल और थ्रस्ट के साथ एक संपर्क है, एक दोनों में रिलेशन है, यानी कि जो दबाव का जो यूनिट है पास्कल, उसके साथ भी एक संपर्क है। क्या है? The force acting on a body perpendicular to its surface is called thrust. जो फोर्स लगाया जा रहा है बॉडी के ऊपर वो परपेंडिकुलर होता है इस सरफेस के, तो जिसको हम लोग थ्रस्ट भी कहा जाता है। देखिए प्रेशर और थ्रस्ट में हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो और थ्रस्ट क्या होता है? Thrust per unit area is called pressure. अब देखिए यहाँ पर दोनों के बीच का relation, thrust per unit area is called pressure, यानी कि प्रेशर को हम लोग लिख सकते हैं थ्रस्ट बाय एरिया, और जिसकी इसकी जो थ्रस्ट की जो ऐसा यूनिट होती है वो होती है न्यूटन। ठीक है, तो रिलेशन भी यदि आपसे पूछा जाए तो आप इसके बीच में इस तरह के रिलेशन भी, संपर्क भी उन दोनों के बीच में इस तरह के आंसर से आप दे सकते हैं। ठीक है, जो सेकेंड नंबर क्वेश्चन है कि बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? तो बैरोमीटर से वायुमंडलीय दबाव यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर मापा जाता है। बहुत सारे बच्चों के हैं कि वो इंग्लिश में ही प्रोवाइड कराइए मैम, हिंदी में भी प्रोवाइड कराइए, तो मैं कोशिश कर रही हूँ ताकि हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों के बच्चों के लिए हमारे इस चैनल के जरिए लाभ हो सके। ठीक है, सो थर्ड नंबर क्वेश्चन है, गहराई बढ़ने पर दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? गहराई बढ़ने पर दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी प्रेशर पर क्या उसका इन्फ्लुएंस होगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा? तो गहराई बढ़ने से द्रव का दाब, द्रव का दबाव बढ़ता है, क्योंकि गहराई के बढ़ने से ऊपर के द्रव का भार क्या होता है, वो बढ़ते जाता है। ठीक है, उसके बाद है कि वायुयान किस सिद्धांत पर, किस सिद्धांत के आधार पर वायु में उड़ता है, ठीक है। क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन है हमारे पास क्या कि वायुयान यानी कि जो जहाज होते हैं, एरोप्लेन होते हैं, वो किस सिद्धांत के आधार पर वायु में उड़ता है? तो वो बर्नौलीज के सिद्धांत पर, बर्नौलीज के सिद्धांत के आधार पर उड़ता है। वो इसलिए कि आपने देखा होगा जब आप एरोप्लेन वगैरह देखते हैं तो एरोप्लेन के शेप के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये मान लीजिए, सॉरी थोड़ा सा मैं इसको और ये कर देती हूँ, हाँ अब ये ठीक रहा, ठीक है। तो ये रहा हमारे पास कि जो वायुयान का जो सिद्धांत है वो बर्नौलीज के थ्योरम पर आधारित होता है। और जो वायुयान का जो शेप होता है, सॉरी यहाँ पर जो वायुयान का जो शेप आप लोगों को दिखे, दिखने में मिलेगा, हाँ ये जो वायुयान का जो शेप होता है वो समथिंग ऊपर में ऐसा होता है, ठीक है, और नीचे में ऐसा होता है। तो ये जो ऊपर का जो हिस्सा होता है वो काफ़ी पतला होता है, ठीक है, आपने देखा होगा। नीचे का हिस्सा क्या होता है, ये चौड़ा होता है, ये फ्लैट होता है, ठीक है, ये फ्लैट होगा और ऊपर का हिस्सा इस तरह से नुकीला बनाया जाता है। वो इसलिए ताकि ऊपर में कम दबाव, कम दबाव बना रहे और नीचे में जो पूर्ण, पूरा दबाव बना रहे, तो जो कम दबाव का क्षेत्र होगा इससे वायुयान वायु में आसानी से उड़ सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तो तैरने योग्य वस्तु है, एक तैरने योग्य वस्तु तरल जिसमें वो तैर सकती है कि घनत्व में क्या संबंध हो सकता है, उन दोनों के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है, जो, जो वस्तु के किस आधार पर वो दो तैर सकती है, ठीक है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि an object will float in a liquid, एक ऑब्जेक्ट लिक्विड के ऊपर तभी फ्लोट कर सकता है, तभी तैर सकता है इफ इट्स डेंसिटी और for average density is less than that of liquid. उस वस्तु का जो डेंसिटी होता है वो लेस होना चाहिए। और object will also float in a liquid if density is equal to that of liquid. उस डेंसिटी के लिक्विड दोनों का डेंसिटी यदि बराबर हो जाए, ऑब्जेक्ट और लिक्विड के डेंसिटी बराबर हो जाए, तभी भी वो तैर, तैर सकती है। दो कंडीशन होते हैं, तो जो तैरने योग्य वस्तु है वो इन दोनों के बीच में डेंसिटी के साथ इसका यही संबंध होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैंने इसको हिंदी में भी लिख दिया है कि तैरने योग्य वस्तु का तरल जिसमें वो तैर सकती है घनत्व में संबंध होता है कि वस्तु तभी तैर सकती है जब वस्तु घनत्व उस तरल के घनत्व से कम हो या फिर बराबर हो, ठीक है। अब हम लोग देखा, देखे होंगे कि आंधी और तूफान में ऊपर की जो टीन की छतें होती हैं वो किस, किस कारण से उड़ जाती हैं। तो आंधी में टीन के उड़ने की व्याख्या किस सिद्धांत पर की जा सकती है? तो आंधी में टीन, टीन के उड़ने की व्याख्या बर्नौलीज के सिद्धांत पर आधारित होता है, ठीक है।
सेवन नंबर क्वेश्चन है कि परख नली के ऊपरी जो सतह होता है वो अर्धचंद्राकार क्यों होता है? आपने देखा होगा टेस्ट ट्यूब को जस्ट लाइक ऐसे होता है, ये टेस्ट ट्यूब बना हुआ है, ठीक है, इस तरह से टेस्ट ट्यूब बना हुआ है, उसका जो हिस्सा होता है ये यू आकार का होता है, ठीक है। ये जो हिस्सा जो होता है ना यू आकार का, वो क्यों होता है और अर्धचंद्राकार क्यों बनाया जाता है? वो इसलिए बनाया जाता है ताकि ताकि जो सरफेस टेंशन हो, वो सरफेस टेंशन जो यानी कि पृष्ठ तनाव, इसको अर्धचंद्राकार यानी कि मेनिस्कस भी कहा जाता है। Is the curve in the upper surface, upper surface इसका जो कर्व होता है of liquid close to the surface of the container, वो जो कंटेनर की जो सरफेस के क्लोज होता है वो, और वो अनदर जैसे कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट हो सॉरी, ये सरफेस टेंशन जो कि सरफेस टेंशन वहाँ पर बना के रखता है, इसीलिए अर्धचंद्राकार बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हवा में पैराशूट लेकर गिरते व्यक्ति का वेग कुछ देर के बाद त्वरण रहित यानी कि त्वरण शून्य क्यों हो जाता है? हवा में पैराशूट लेकर गिरते व्यक्ति का वेग कुछ देर के बाद त्वरण रहित क्यों हो जाता है? आंसर है कि हवा हवा में पैराशूट लेकर गिरते व्यक्ति का वेग कुछ देर के बाद त्वरण एक्सेलरेशन जीरो होता है, वो इसलिए क्योंकि वायु की जो श्यान बल होता है यानी कि जो विस्कोस विस्कस फोर्स जिसको कहा जाता है, विस्कोसिटी के कारण नज़दीक का जो सीमांत वेग वो प्राप्त कर लेता है, अपना नज़दीक का जो वेग प्राप्त कर लेता है, जिससे कि व्यक्ति अपने खुद के वेग से धीरे धीरे नीचे की तरफ गिरता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रबर तथा लोहा में कौन अधिक प्रत्यास्थ है, यानी कि किस किसमें सबसे ज़्यादा इलास्टिसिटी का गुण पाया जाता है, किसमें इलास्टिसिटी होता है, ठीक है। तो आई थिंक रबर, रबर ज़्यादा इलास्टिसिटी है, क्योंकि रबर को स्ट्रेच करेंगे आप तो इलास्टिसिटी के नियम के अनुसार वो फिर से अपने डिफॉर्म करने के बाद फिर से अपने वो स्थिति में पुनः वापस आ जाता है, लेकिन लोहा को डिफॉर्म करने के बाद वो फिर से वो अपनी स्थिति में वापस नहीं आ पाएगा जितना कि रबर आ पाएगा, ठीक है। अब क्या है कि इलास्टिक लिमिट क्या है, यानी कि प्रत्यास्थता की सीमा क्या है, ठीक है, वो भी देखते हैं। तो जो इलास्टिक लिमिट क्या है, किसी पदार्थ पर एक सीमा से अधिक बल लगाया जाए और जब आरोपित बल को पुनः हटाने पर पदार्थ अपने ही पुनः स्थिति में वापस ना आए तो वो उस पदार्थ को हम लोग इलास्टिक लिमिट कहा जाता है। लाइक फॉर एग्जांपल, यदि आप रबर को ही आप स्ट्रेच करते हो और रबर को स्ट्रेच करने के बाद इतना ज़्यादा स्ट्रेच कर लिया जाए कि फिर से वो अपनी स्थिति में वापस ना आए, जैसे लाइक फॉर एग्जांपल स्प्रिंग को स्ट्रेच किया और उसके बाद स्ट्रेच करने के बाद फिर से अपनी वो पुनः स्थिति में वापस नहीं आया, तो वो क्या है, जिस स्थिति में वो जाकर बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो गया वही उस पदार्थ का क्या है, इलास्टिक लिमिट है, यानी प्रत्यास्थता का सीमा है, प्रत्यास्थता की सीमा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्यास्थता का एक, एक उपयोग लिखिए। तो हम लोग क्या चाहते हैं, स्प्रिंग, स्प्रिंग देखे होंगे आप लोग। और धनुष धनुष का जो हिस्सा जो होता है वो बनाया हुआ कुछ इस तरह से होता है। फिनी, फिशिंग रॉड जो होता है, ये सब उसके एग्जाम्पल्स हो सकते हैं इलास्टिक का, ठीक है। दाब किस प्रकार की राशि है, अदैशिक या दैशिक? दाब किस प्रकार की राशि है, अदैशिक या दैशिक? तो दाब एक प्रकार की अदैशिक राशि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दाब एवं बल को प्रदर्शित करने वाला सूत्र लिखिए। तो हम लोग क्या जानते हैं कि प्रेशर, दाब इज इक्वल टू क्या होता है, pressure by sorry force by area, force by area यानी कि बल बाई बल बाई क्षेत्रफल। तो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो ये है कि दाब एवं बल को प्रदर्शित करने वाला सूत्र लिखिए। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा अभी कि प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है, फोर्स बाई एरिया, ठीक है। फोर्स बाई एरिया यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं एफ बाई ए, ठीक है। और फोर्स का हम लोग ये लिख सकते हैं M L T minus two, और जो जिसका डायमेंशन और एरिया का होता है एल इंटू एल। अब हम इसको फिर से ऊपर की तरफ ले जाएंगे तो हमारे पास होगा M one L minus one T minus two, ठीक है, हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास क्या कि किसी पात्र की तलछटी पर दाब कितना होता है। किसी पात्र की तलछटी पर दाब तरल द्वारा पात्र की दीवारों पर एकांक क्षेत्रफल आरोपित बल को तरल दाब कहते हैं। यदि सभी पात्र, जैसे किसी भी पात्र के आप तलछटी में जाएंगे तो जो तरल के द्वारा जो एक दाब लगता है, एक अलग दाब लगता है, वो प्रत्येक के यानी कि जितनी भी दीवारें होती हैं, या फिर वो चाहे सिलेंड्रिकल हो, चाहे स्पेरिकल हो, चाहे वो जो भी आपके पास जो जो भी मटेरियल जिसमें वो तरल रखा गया है यानी वो लिक्विड फुलफिल किया गया है, तो उसके प्रत्येक हिस्से पर एक पॉइंट पर तलछटी यानी कि नीचे वाले हिस्से पर कितना दबाव पड़ेगा। तो प्रेशर इज इक्वल टू हम लोग लिख सकते हैं H rho G, where H is क्या है, height of the liquid, rho क्या है, घनत्व है उस लिक्विड का, और जी है ग्रेविटेशनल, जी है गुरुत्वाकर्षण यानी गुरुत्व ज्वनित त्वरण जिसको कहा जाता है, ठीक है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। उसके बाद का क्वेश्चन आते हैं हम लोग कि एक लड़का पृथ्वी पर खड़ा है और किस दशा में उसके पैर, किस दशा में उसके पैर का जो तलुए पर अधिक दबाव लगेगा, जब वो एक समतल भूमि पर खड़ा हो या नुकीली वस्तु पर खड़ा हो या फिर एक पैर पे खड़ा हो या फिर दो या तीन स्थिति में, तो किस स्थिति में सबसे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, ठीक है। तो उसका जो राइट आंसर होगा, उसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कि नुकीली वस्तु पर खड़ा हो। तो यदि एक पैर पर भी खड़ा होता है, ठीक है, तो उसका प्रेशर एक पैर यानी पूरे पैर के एक तलवे पर, आ, पूरे पैर के एक तलवे पर उस पर पूरा प्रेशर आएगा। लेकिन यदि किसी नुकीली वस्तु पर आएगा तो एक पार्टिकुलर नुकीला चीज़ उस पर ज़्यादा फोर्स एग्जर्ट करेगा, जिसके कारण उसके ज़्यादा प्रेशर वहाँ पर यानी पूरे बॉडी का प्रेशर कहाँ पे आ रहा है, एक पॉइंट पे आ रहा है, तो वो क्या होगा, वो उस पर सबसे ज़्यादा उसको फील वहीं पर होगा, प्रेशर ज़्यादा नुकीली वस्तु पर फील होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, द्रव के अंदर किसी बिंदु पर द्रव के दाब का सूत्र लिखिए, तो यही वाला जो होगा जो ऊपर आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, फोर्टी नंबर का और सिक्सटी नंबर का आंसर एक ही होगा, ठीक है। और उसके बाद का क्वेश्चन है कि गहराई बढ़ने पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है, तो मिसप्रिंटिंग से ती थर्ड नंबर और को क्वेश्चन भी एक ही जैसा ही लिख दिया गया है, रिपीट कर दिया गया है, ठीक है। अब उसके बाद का आता है क्या कि आ, किसी वस्तु का भार दो किलो दो के जी है। यदि आपकी बुक में इस तरह का क्वेश्चन नहीं भी होगा, आपका बुक यदि अलग भी होता है तो घबराने की बात नहीं है, क्योंकि मैं क्वेश्चन बोल रही हूँ और आप इस क्वेश्चन को लिख के उसका आंसर यहाँ पे दिया जा रहा है, ठीक है। तो क्या होता है कि आप यदि इस तरह के क्वेश्चन भी और इस तरह के आंसर भी आप लिखते हैं तो आपका प्रैक्टिस करने में आपको बहुत सुविधा होती है, ठीक है। तो आप ये मत समझिए कि आपके बुक का नहीं है तो मैं इसे नहीं देख सकता हूँ, नहीं देख सकती हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इसको प्रैक्टिस के तौर पे भी लिख सकते हैं यदि आपकी बुक में नहीं है तो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर है कि किसी वस्तु का भार यदि दो किलोग्राम है, जल में डुबाने पर इस पर पाँच किलोग्राम का उत्क्षेप बल लगता है, यानी कि जो बाउंसी जो लग रहा है वो कितना है, फाइव के जी है, ठीक है। और वो वस्तु का भार कितना है, टू के जी है। तो बताइए कि वस्तु जल में डूबेगी या तैरेगी, तो आंसर होगा कि आंशिक रूप से डूबी हुई तैरेगी। वो इसलिए कि यदि वेट है डब्लू है टू के जी और डब्लू वन फाइव के जी है तो हमारे रूल के हिसाब से द्वारा क्या मापा जाता है, रिपीट किया गया क्वेश्चन को। बैरोमीटर का एक उपयोग लिखिए, तो वायुमंडलीय दबाव को मापा जाता है, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर आंसर लिख दिया है। उसके बाद का क्वेश्चन है कि फिल इन द ब्लैंक्स, एक ही क्वेश्चन को लिखा गया है कि द्रव अपना क्या स्वयं ढूंढ लेता है, तो द्रव अपना आकार स्वयं ढूंढ लेता है। द्रव आप जानते हैं ना कि किसी भी लिक्विड को किसी भी चीज़ में आप ले जाइए तो अपना वो शेप खुद से बना लेता है, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन है यानी कि पृष्ठ तनाव की एसआई यूनिट लिखिए। पृष्ठ तनाव यानी कि सरफेस टेंशन की एसआई यूनिट क्या है, तो सरफेस टेंशन की एसआई यूनिट है न्यूटन पर मीटर, यानी कि न्यूटन इसको कैपिटल में भी और मीटर लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन है कि किस गुणधर्म के कारण द्रव का मुक्त पृष्ठ अपने क्षेत्रफल को न्यूनतम न्यूनतम करने का प्रयास करता है, ठीक है। तो किसके कारण एक कोई लिक्विड है वो अपने पृष्ठ को यानी कि अपने एरिया को, अपने क्षेत्रफल को कम करने की कोशिश करता है, किसके कारण करता है, तो वो है सरफेस टेंशन के कारण ही करता है। आप देखे होंगे कि आप किसी भी चीज़ को लाइक फॉर एग्जांपल एक एक बूंद ड्रॉप, एक भी बूंद लीजिए, अपने नाखून के ऊपर उस जल को रखिए, आपको देखिएगा धीरे से रखने पर आप एक गोल सा शेप देखेंगे, ऐसा लगेगा कि वो तुरंत से अभी भी गिर जाएगा, लेकिन वो गिरता नहीं है। तो जो बांध के रख रहा है वो क्या है, वही सरफेस टेंशन है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग क्या कि दूध के गिलास को हिलाकर छोड़ देने पर आप देखेंगे कि दूध कुछ देर के बाद विरामावस्था में आ जाता है। तो इस किसके कारण आता है, तो वो आता है संयनता के कारण, यानी कि विस्कोसिटी के कारण। तो जो विस्कोसिटी के कारण जो है कि एक लेयर दूसरे लेयर पर क्या करते हैं कि उनकी गति को अवरोध करते हैं, उनकी गति को रेजिस्ट करते हैं, उनकी गति को रोकने का प्रयास करते हैं, जिसके कारण रेजिस्टेंस के कारण विस्कोसिटी के कारण रेजिस्टेंस नहीं, विस्कोसिटी यानी एक लेयर दूसरे लेयर को क्या कर रहा है, रेजिस्ट कर रहा है, तो विस्कोसिटी के कारण वो विरामावस्था में चला आता है, ठीक है। जल, ग्लिसरीन और तथा शहद में कौन सबसे अधिक श्यान है, यानी कि विस्कस कौन सा है, और ठीक है, तो वो देख लेते हैं। तो जल, ग्लिसरीन, जल का सबसे विस्कोसिटी बहुत कम होती है ग्लिसरीन, ग्लिसरीन और शहद की अपेक्षा, और ग्लिसरीन और शहद में सबसे अधिक विस्कस है आपका शहद, तो इसीलिए शहद सबसे अधिक विस्कस है और सबसे कम है जल, ठीक है। किसी श्यान द्रव में गिरती गोली का त्वरण कब शून्य हो जाता है, यानी कोई विस्कस लिक्विड है उसमें आप एक गोली को गिरा रहे हैं तो उसका जो एक्सेलरेशन है वो शून्य कब हो जाता है और कब वो अपने वेग से धीरे धीरे गिरने, यानी कि उसमें कोई अब वेग बाहर से नहीं लग रहा है। तो हम लोग क्या जानते हैं, एक तो लिक्विड का खुद का एक बाउंस फोर्स होता है, हम लोग जानते हैं ना बाउंसी के अनुसार, और दूसरा क्या है कि एक गोली अपने वेग से गिरे जा रही है, और तीसरा क्या है, कोई लिक्विड है वो विस्कस है, ठीक है, उसका अपना एक डेंसिटी है, उसका अपना एक विस्कोसिटी है लिक्विड के अंदर। तो कब शून्य होगा, जब गोली क्या करेगी कि जब गोली अपने सीमांत वेग को प्राप्त कर लेती है तब वो उसका विस्कस, सॉरी, तब उसका जो त्वरण है वो शून्य हो जाता है, ठीक है। Eighteen, sorry, thirty, twenty nine number question है कि पैराशूट के खुलने के कुछ समय बाद ही व्यक्ति का त्वरण शून्य हो जाता है, क्यों? क्योंकि वो, ये भी क्वेश्चन हम देख चुके हैं, ठीक है, हवा सूट में, हवा में पैराशूट लेकर गिरते व्यक्ति का त्वरण रहित क्यों हो जाता है, तो ये क्वेश्चन को फिर से रिपीट किया गया है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि बर्नौली प्रमेय किस भौतिक राशि के संरक्षण का नियम पर आधारित है। जो बर्नौली का जो प्रमेय था वो है ऊर्जा के संरक्षण के नियम पर आधारित है, यानी किसी बहते हुए तरल की किसी भी बिंदु पर कुल ऊर्जा क्या होती है, वो संरक्षित रहती है, ठीक है। किसी भी बिंदु पर कुल ऊर्जा जो होती है उसकी जो टोटल एनर्जी होती है वो क्या होती है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के सिद्धांत पर आधारित कर रहता है, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग कि एक प्रत्यस्था, प्रत्यस्था वस्तु का उदाहरण दीजिए, जो कि हमने इसका रबर बैंड लिख सकते हैं, ठीक है। और, और एक भंगुर, किसी एक भंगुर पदार्थ का उदाहरण दीजिए, जो कि ब्रिटलनेस जिसको कहा जाता है वो है भंगुर पदार्थ, कांच है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि जब इलास्टिक लिमिट के बाहर जब वस्तु टूट जाता है तो इस प्रकार के गुण को क्या कहते हैं हम लोग, भंगुरता कहते हैं, यानी कि ब्रिटलनेस कहते हैं। जैसे कि कांच, एक इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा उस पर प्रहार किया जाएगा, उस पर चोट पहुंचाया जाएगा तो टूट जाएगा, तो क्या होगा, इसको हम लोग भंगुरता कहते हैं, यानी उस वस्तु का भंगुरता कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने अभी पर, अभी यहाँ पर इतने क्वेश्चन को किया, ठीक है। और मैं इस वीडियो में आप लोगों को एमसीक्यू नहीं प्रोवाइड कराऊंगी क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो चला गया है। आई होप सो कि नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग वेट करें मेरा एमसीक्यू के लिए, मैं जल्दी ही लेकर आ रही हूँ, ठीक है। ओके, सो यदि इस चैप्टर और इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आज ज़रूर रिप्लाई करूँगी। ओके, कीप वॉचिंग, बाय। और हमारे study with Giri sisters के साथ जुड़िए, उसको शेयर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके, ठीक है। Okay, bye bye, thank you.